नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। तो अगर निफ्टी ने बैंक निफ्टी की सबसे पहले बात करी जाए तो मैं आप लोगों को बहुत टाइम से बोल रहा हूँ कि जब भी हमें मार्केट पे एक फॉल दिखे, अपनी एनालिसिस करो, राइट टाइम चूज करो कि कहाँ पर intraday पे एक ऐसे लेवल पे बाइंग आ सकती है और आप बाय बना के चल सकते हो और कल परसों पे आपको एक अच्छी रैली मार्केट के अंदर देखने को दोबारा मिल सकती है। बिकॉज आपको ये बात बताई जा रही है, क्यों बताई जा रही है, इसके पीछे का भी लॉजिक है, एनालिसिस है, इसलिए आप लोगों को बताई जा रही है। मैं एक बार आप लोगों को निफ्टी के चार्ट्स पे लेकर जाऊंगा, एक बार अच्छे से एनालिसिस करवाऊंगा कि आप लोगों की प्रैक्टिस भी हो जाए और स्टॉक की साइकोलॉजी को कैसे समझा जाता है वो भी चीज़ हम लोग पता लगा लें। ठीक है, तो कोई बात नहीं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं फर्स्ट स्टॉक की, विच इज़ कार्बोरेंडम यूनिवर्सल। यही स्टॉक मैंने आप लोगों को आज भी ट्रेड करने के लिए दिया था, आज भी थोड़ा बहुत अच्छा परफॉर्म करा है, छः सात रुपये दे गया है, बट अभी भी हमारे लिए बाय है। ठीक है, आप देख सकते हैं एक अपमूव दी, इस अपमूव को देने के बाद अगर यहाँ पर मैं दोबारा बनाता हूँ इसे, यहाँ एक अपमूव दी, थोड़ा सा पॉज लिया, पॉज लेने के बाद दोबारा अपमूव दी, फिर एक बार पॉज लिया, अब दोबारा अपमूव दे रहा है। तो ये कंटिन्यूशन पैटर्न में काम कर रहा है। हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं 380 के ऊपर। ठीक है, 380 के ऊपर हम लोग एक बाय इनिशिएट करते हुए चल सकते हैं। इसके अंदर लेवल्स टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइडेड हो जाएंगे। Next stock is Persistent. Persistent System पे बाय करने की सलाह दी जाएगी आप लोगों को। अगर मैं थोड़ा सा जूम करता हूं, यस, आप यहां देख सकते हैं कि एक cup and handle type formation बन रहा है इसके अंदर। Just wait a second, so ये प्रोबेबली एक cup and handle type formation है एंड इसका जब ये ब्रेकआउट देगा तो बहुत अच्छे लेवल से दे सकता है। ठीक है, इसका जो प्रोबेबली ब्रेकआउट आ रहा है वो आ रहा है thirty twelve forty five, twelve forty six के ऊपर ऊपर, बट इसके ऊपर जैसे निकलता है एक अच्छी खासी बाइंग हमें इसके अंदर भी देखने को मिल सकती है। एंड प्रोबेबल टारगेट जो मुझे लग रहा है within two to three weeks ये फोर्टीन हंड्रेड तक भी जा सकता है। तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखिएगा। Next stock is ISEC, ICICI Securities. ये स्टॉक भी हमारे रडार में है, आप देख सकते हैं। एक स्ट्रॉन्ग अपमूव के बाद, एक स्ट्रॉन्ग अपमूव के बाद हम लोगों ने देखा ये इसने थोड़ा सा रिट्रेस करा, रिट्रेस करने के बाद इवेंचुअली इसने यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर भी एक मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, बट उसके ऊपर भी जाके क्लोजिंग दी, अपनी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके क्लोजिंग दी। आज के दिन भी उसके ऊपर जाके क्लोजिंग थी जो ब्रेकआउट कैंडल थी। ठीक है, तो प्रोबेबली यहाँ पर हम लोग एक बाय इनिशिएट करते हुए चल सकते हैं आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के अंदर। जिस तरीके से इसने सारे कंफर्मेशंस को क्लियर करा है, ये ऑन द टाइम अच्छा प्रॉफिट दे सकता है, तो इसे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करिएगा। Next stock is Coromandel.
या कोरोमंडल को हम लोग बाय कर सकते हैं। प्रॉबेबली ये वाला स्टॉक भी आ, मैंने आप लोगों को बताया नहीं, बट शायद आप यहाँ आप इस पे देख सकते हैं। ये पर्टिकुलर स्टॉक पे आप देख सकते हैं मल्टीपल रेजिस्टेंस आप लोगों को फेस करते हुए देखने को मिल रहा है। एक टाइम यहाँ पे ये एक सप्लाई जोन है एंड इस सप्लाई जोन में आप लोग देख रहे हैं आपको मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस फेस करते हुए दिख रहा है। नेक्स्ट चीज हम लोगों ने जो बनाई है वो एक लाइन ये बनाई है, आप ये लाइन को फॉलो करिएगा। इस लाइन पे आप देखिएगा ये लाइन पे मल्टीपल रेजिस्टेंस थे। यही वाला स्टॉक शायद मैंने आप लोगों को कल प्रोवाइड करवाया था, अगर या फिर नहीं बना मैंने डिस्कॉर्ड में प्रोवाइड करवाया होगा। आ, उसके बाद वो ब्रेक होने के बाद हमारे लिए सपोर्ट बन गया एंड सपोर्ट बनने के बाद फिर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, तो ये लाइन इंपॉर्टेंट थी एंड एग्जैक्ट इस लाइन से ये बाउंस करके ऊपर गया है, ठीक है। तो yes we can go for a buy in this particular stock. 800.5 के ऊपर मैंने ये बाय के लिए अपॉर्चुनिटी दी थी, आप अभी भी इसमें हम लोग एक बाय इनिशिएट करके चल सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टॉक बाय है। Last stock is Relaxo. Relaxo को चेक करते हैं। यस, रिलैक्सो आप देख सकते हैं। अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ और वीकली चार्ट ओपन करता हूँ तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हैं एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का एक ब्रेकआउट दिया। सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट देने के बाद आप देख सकते हैं उस ब्रेकआउट के ऊपर क्लोजिंग हमें देखने को नहीं मिलती थी, ठीक है। उस ब्रेकआउट के ऊपर हमें क्लोजिंग देखने को नहीं मिलती थी। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीन वीक तक हमने उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देखी है, ठीक है। बट इवेंचुअली जो ये कैंडल बन रही है और इस कैंडल की रेंज का भी ब्रेकआउट आया, ध्यान से सुनेगा, एक शार्प अप मूव आई है। इस पर्टिकुलर जो ब्रेकआउट कैंडल थी उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं मिली अभी तक, ठीक है। तो और ये प्रोबेबली कैंडल एक क्लोजिंग दे सकती है। वाई? कल फ्राइडे है, अगर कल ये फ्राइडे को इस पर्टिकुलर कैंडल जो इसका लेवल आ रहा है 738, 739 का, अगर 739 के ऊपर ये क्लोज कर जाती है रिलैक्सो तो अपनी ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर इसने वीकली क्लोजिंग दे दी होगी, तो यहाँ पर एक फ्रेश बाय पोजीशन भी इनिशिएट हो सकती है, ठीक है। और अगर मैं डेली चार्ट्स पे चलता हूं तो डेली चार्ट्स पे आपको दिख जाएगा एक पेनेंट टाइप ऑफ पैटर्न का ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिला था, एक स्ट्रॉन्ग अप मूव, एक पर्टिकुलर रिट्रेसमेंट में हॉल्ट करा, पॉज लिया, उसके बाद एक अच्छे लेवल से ब्रेकआउट भी दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एक बाय इनिशिएट करके चल सकते हैं। ये थी हमारी एनालिसिस। अब बढ़ते हैं अपनी निफ्टी की तरफ। निफ्टी पे जो डिप आई है, जो हम लोगों ने आज LIVE MARKET एनालिसिस करी थी, लाइव सेशन करा था जो भी हम अपने क्लाइंट्स के साथ करते हैं, उस पर हम लोगों ने 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आज अपनी एनालिसिस करी थी। एंड जब ये पर्टिकुलर फॉल आया था, ये जो रेड कैंडल का आप फॉल देख रहे हैं, उससे पहले जब मार्केट ओपन भी नहीं हुई थी, हम लोगों ने ये पूरा बॉक्स और ये स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लिया था। सिर्फ ये दो लाइनें ड्रॉ करी थी। Let me show you once again. बस हम लोगों ने ये दो लाइनें ड्रॉ करी थी एंड इस दो लाइनों में मैंने बताया था कि कभी भी आपको एक पॉसिबल रिवर्सल दिखे, you have to go for a buy, ठीक है। एग्जैक्ट आप देख सकते हैं इसी दो लाइन पे इसने multiple triple bottom type scenario बनाया एंड उसके बाद जाके इसने इस पर्टिकुलर जोन को ब्रेक करा है। आप यहां पर देख सकते हैं ये लाइन कैसे बनाया गया था और हमें कैसे पता चला कि एग्जैक्ट इतनी फॉल आ सकती है।
उतने उसके पीछे का रीजन था, वो था बैक टेस्टिंग। अगर ये जो आप देख रहे हैं, जो एक स्ट्रॉन्ग अपमूव के बाद एक फॉल आता है, फॉल आने के बाद दोबारा अपने हाई को ब्रेक करता है, हाई को ब्रेक करने के बाद एक फिर से फॉल आता है छोटा, और उसके बाद अपने दोबारा हाई को ब्रेक करता है, बट लो को ब्रेक नहीं कर रहा। तो ये पॉइंट्स को हम फिबोनाची के थ्रू यूज करते थे और फिबोनाची के थ्रू हम देखते थे, जैसे हमने ये हाई और टॉप लिया और हमें पता चला कि ये 38% तक फॉल करता है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने नेक्स्ट हाई और टॉप लिया, आप यहाँ देख सकते हैं, और हमें पता चलता था 38% तक ये मिनिमम फॉल करता है। तो ये हमारा नेक्स्ट हाई था एंड हमारा ये पर्टिकुलर एक रेजिस्टेंस था, तो ये 38% तक का फॉल आया था। ये हमारी फर्स्ट लाइन थी एंड सेकेंड लाइन हम लोगों ने 618% की ली थी। वाई? बिकॉज सेकेंड टाइम इस जगह आप देखिएगा आपको 618% का रिट्रेसमेंट लेवल दिखेगा। ये पॉइंट देख रहे हैं, एग्जैक्ट इस लेवल से बाउंस करा था। सो, इस पूरी रैली में ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर से लेके अभी तक की जितनी रैली आई है उसमें जितनी बार भी हम लोगों ने फॉल देखा है वो 38% से लेके 61% के बीच में आता है और उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग रैली आती है, ठीक है। जब पुराने बार हम लोग देख रहे हैं कि सेटअप फॉलो हो रहा है, जब 26 नवंबर से एक ही चीज फॉलो हो रही है, तो क्या हम ये मान के चल सकते हैं कि आज भी वो चीज फॉलो होगी? यस, मान के चल सकते हैं। जब तक वो चीज ब्रेक नहीं होती है तब तक वो एक कंटिन्यूएशन जोन में है, ठीक है। क्लियर वे में समझा रहा हूं। तो हम लोगों ने वही करा, एक 38 का लिया, एक 61 की दो लाइनें ली, ठीक है। हम लोगों ने कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस को फाइंड नहीं करा, एग्जैक्ट उसने जैसे ही इसको ब्रेक करा 61 तक आया, 61 पे बहुत टाइम हॉल्ट करा and eventually give a breakout, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को बताया था, जो भी लोग मेरे लाइव सेशन पे जुड़े थे, यहाँ पर आप लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं जब भी इस रेंज पे हम लोगों को एक पॉसिबल रिवर्सल दिखता है, ठीक है। अभी भी मेरे लिए बाय है और प्रोबेबली कल परसों तक नया हाई ये दोबारा बना सकता है निफ्टी, ठीक है। Same goes with bank Nifty. Bank Nifty की भी इस तरीके से ही एनालिसिस करी गई थी। यस, आप देख सकते हैं ये पर्टिकुलर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी थी, यहीं पर एग्जैक्ट एक पॉसिबल रिवर्सल था। I have told them कि अगर ये लेवल ब्रेक होता है, ये पर्टिकुलर जोन अगर ब्रेक होता है तो इस लाइन से एक पॉसिबल रिवर्सल आ सकता है, और इस लाइन को ब्रेक करके I have told them इस जोन को, इस पर्टिकुलर जोन को एक कभी भी ब्रेक करके नीचे जाए कुछ मत करिएगा। जैसे री एंटर करता है जोन के अंदर आपको अपना बाय इनिशिएट कर लेना है। तो वहां से ऑलमोस्ट हमें 200 पॉइंट्स तक की एक रैली मिल गई थी, ठीक है। उसी लाइन के ऊपर दोबारा सस्टेन कर रहा है, then yes we can go for a buy bank in Nifty and in bank Nifty, ठीक है। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, मैंने आप लोगों को बहुत टाइम से कह रहा था एक फॉल का हमें इंतजार करना है, तो उस पूरे फॉल को हमने कैप्चर करा, उसके बाद वहां पर हम लोगों ने बहुत अच्छे से ट्रेड भी लिया, ठीक है। ये पांच स्टॉक्स जो मैंने आप लोगों को रिकमेंड करे हैं वो एग्जैक्ट 3 पीएम पे मैंने अपने डिस्कॉर्ड सर्वर पे और टेलीग्राम पे डाल दिए थे। So guys if you don't join this our Discord community server. नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, वहां जाके ज्वाइन हो सकते हैं, वहां पर भी आपको बहुत सारी अपडेट्स मिल जाती है। तो मैं इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा गाइस, कमेंट में मुझे बताएगा कि आप लोगों को हमारी वीडियोस कैसी लग रही है। प्लस मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।